दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं, अगर आप बिहार से हैं तो OBC non creamy layer certificate आप कैसे बनाएंगे केंद्र सरकार वाला, या अगर आप राज्य स्तर वाला बनाना चाहते हैं तो राज्य स्तर वाला भी कैसे आप बना सकते हैं, इसकी पूरी प्रक्रिया हम आपको बताएंगे। और कौन कैंडिडेट जो है ओबीसी कैटेगरी में नॉन क्रीमी लेयर बनवाता है। और आप सबको पता है काफी सारी वैकेंसी जो है केंद्र लेवल पर चल रही है, जैसे रेलवे चल रहा है, एसएससी जीडी चल रहा है और भी तमाम वैकेंसियां आने वाली है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स होता है ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए नॉन क्रीमी लेयर सर्टिफिकेट। पहले आपको मैं समझा देता हूँ OBC non creamy layer certificate जो है किसको बनवाना होता है। तो जो कैंडिडेट जो है बिहार के बीसी ईबीसी कैटेगरी से बिलोंग करता है उनको जो है केंद्र लेवल पर फॉर्म भरने के लिए ओबीसी सर्टिफिकेट बनवाना होता है। अगर उनका फैमिली इनकम आठ लाख से कम है तो वो ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर के अंतर्गत आएंगे। अगर उनका फैमिली इनकम आठ लाख से ज्यादा है तो वो जो है क्रीमी लेयर के अंतर्गत आएंगे। तो नॉन क्रीमी लेयर में आपको क्या क्या जो है डॉक्यूमेंट्स लगते हैं फॉर्म भरने के लिए और आपको जो है कैसे बनाना होता है केंद्र लेवल वाला या बिहार सरकार के प्रयोजनार्थ वाला। और इसमें भी आप देखेंगे तो एक जो है प्रपत्र जो है लगता है जिसको हम लोग स्वयं पत्र स्वयं शपथ पत्र बोलते हैं, उसको हमें भर के जो है भरना होता है और अपलोड करना होता है। वो भी हम आपको बताएंगे कहां से डाउनलोड करेंगे और इसके साथ कौन कौन से इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स लगे ताकि आपका फाइनल जो है नॉन क्रीमी लेयर सर्टिफिकेट जो है केंद्र सरकार वाला या राज्य सरकार वाला जो भी बनाना चाहते हैं वो बन जाए, ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। कई बार क्या होता है कि आप लोग फॉर्म भर देते हैं, फॉर्म जाके रिजेक्ट हो जाता है। इसका मेन वजह होता है कि आप कहीं ना कहीं फॉर्म भरने में गलती कर दिए हैं, कोई ना कोई डॉक्यूमेंट सही से अपलोड नहीं किए हैं। जैसे कि हम फॉर्म तो भर देंगे लेकिन एक अटैचमेंट होता है जिसको हम लोग डॉक्यूमेंट्स अपलोड बोलते हैं, वहां पे कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना होता है, तब जाके आपका जो है नॉन क्रीमी लेयर बन जाता है। घर बैठे बना सकते हैं, कहीं आपको ऑफिस का चक्कर कहीं भी जाने की आवश्यकता नहीं है। सात से आठ दिन का समय लगता है। अगर आपके पास जो है आरटीपीएस काउंटर पे थोड़ा सा जान पहचान है, सर्कल ऑफिसर में जान पहचान है, तो जल्दी बन जाता है, आप थोड़ा सा पैरवी वगैरह लगा देते हैं, तो ये होता है ऐसे। तो अब चलिए बताते हैं आपको कैसे जो है फॉर्म को अप्लाई करना है। फॉर्म भरने के लिए आप जो है ये service online dot Bihar dot G O V dot in की वेबसाइट पे आएंगे। यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे। लोक सेवाओं का अधिकार की सेवाएं में आना है, सामान्य प्रशासन विभाग पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप देखेंगे आवासीय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र और यहीं पे आप देखेंगे नॉन क्रीमी लेयर पत्र का निर्गमन बिहार सरकार के परियोजनार्थ, यहाँ पे ऑप्शन है, इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे तीन ऑप्शन मिलता है, अंचल स्तर पे, अनुमंडल स्तर पे या जिला स्तर पे। देखिए अनुमंडल स्तर और जिला स्तर पे तभी बनता है जब आप अंचल स्तर पे बना लेते हैं। बहुत सारे वैकेंसी में क्या होता है, मांग देता है कि आपको जो है सीओ ऑफिसर वाला नहीं चाहिए हमको, हमको चाहिए जिला स्तर वाला, डीएम वाला चाहिए या अनुमंडल वाला चाहिए। तो उस हिसाब से आपको जो लगता है वो बनवाना होता है। अब यहाँ पे उसी तरह से केंद्र सरकार के प्रयोजनार्थ में भी आपको देखने को मिलेगा। यहीं पे ये देखिए अंचल स्तर पे, अनुमंडल स्तर पे, जिला स्तर पे। तो कई बार क्या होता है कि OBC non creamy layer certificate जो है केंद्र लेवल का मांगता है और किसी किसी वैकेंसी में, अब देखिए समझ आए तो वहां पे क्लियर कट, बिहार सरकार का जो भी आप फॉर्म भरेंगे वो बिहार सरकार का प्रयोजनार्थ वाला आपको जो है नॉन क्रीमी लेयर सर्टिफिकेट लगेगा और अंचल स्तर वाला वो वैलिड रहेगा हंड्रेड परसेंट। लेकिन वही अगर मान लीजिए आप जो है आर्मी का फॉर्म भरते हैं, आर्मी में भी जाति सर्टिफिकेट मांग देता है कभी कभी या निवास मांग देता है, तो अंचल स्तर पे तो बनवाना ही बनवाना होता है। इसके अलावा अनुमंडल स्तर पे भी वो मांगा मांगा जाता है। तो आपको अंचल स्तर पे अप्लाई करने के बाद से अनुमंडल स्तर पे मांगा जाता है। बाकी बिहार के जितनी वैकेंसी होती है उस सभी वैकेंसी में जो है अंचल स्तर का जो है बिहार सरकार के प्रयोजनार्थ वाला जो है नॉन क्रीमीलेयर लगता है, तो आप यहाँ से क्लिक करके इसके लिए आप फॉर्म को अप्लाई करके जो है निर्गत कर सकते हैं, घर बैठे ही, कहीं कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है। तो ये आपको समझ गया बिहार के सरकार वाला। अब बात आती है कि अगर आप जो है एसएससी का फॉर्म भरेंगे, रेलवे का फॉर्म भरेंगे या और कोई केंद्र सरकार का फॉर्म भरेंगे, तो उसमें क्या होता है कि केंद्र सरकार वाला मांगता है। तो केंद्र सरकार वाला में अंचल स्तर पर भी आपका काम कर जाता है, लेकिन किसी किसी वैकेंसी में अपवाद समझ लीजिए, वो मांग देता है कि नहीं हमको जो है अनुमंडल स्तर ही चाहिए, नहीं हमको जिला स्तर ही चाहिए। तो उस केस में पहले अंचल स्तर से आप निर्गत कर लेंगे ऑनलाइन करके ही, जब वो आ जाएगा फिर आप अनुमंडल स्तर पे यहाँ पे क्लिक करके अप्लाई करने जाएंगे ना, तो यहाँ बताया गया कि पहले अंचल स्तर से जो निर्गत प्रमाण पत्र संख्या है, ओबीसी जो नॉन क्रिमिनल सर्टिफिकेट है, उसको पहले आप आवेदन संख्या लिखिए और अपना नाम लिख के गेट डिटेल्स पे क्लिक करेंगे तो सारी जानकारी फैच हो जाएगा और सिंपल सा फॉर्म आपको भर देना है। तो सीओ लेवल पे जब आपका बन जाएगा तब जाके जो है राजस्व अधिकारी स्तर से जो निर्गत प्रमाण पत्र है उसको ही लगा के आप आगे जो है अनुमंडल स्तर पे फॉर्म को अप्लाई करते हैं। अब जिला स्तर पे अगर मान लीजिए आप फॉर्म भरना चाहते हैं, जिला स्तर का आपको जरूरी लग गया कहीं बनवाने के लिए, तो फिर आपको जो है अनुमंडल स्तर वाला जो आपका जारी हुआ है प्रमाण पत्र उसकी जानकारी यहाँ भर के नाम लिख के गेट डिटेल्स पे क्लिक करेंगे तो आपका तब जाके जो है जो डीएम लेवल पर बनता है वो आपका बनने वाला है। तो एक दूसरे से कनेक्ट है ये, समझ रहा ना। स्टार्टिंग में आपको अंचल स्तर वाला ही बनता है और उसके बाद का जो अगर मांगता है तो आपको अनुमंडल या जिला स्तर का आपको बनवाना होता है। समझ में आ गया। अब यहीं पे देखेंगे तो आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग जो जनरल कैटेगरी से 10% रिजर्वेशन लेते हैं ईडब्ल्यूएस, उनके लिए भी यहाँ पे ऑप्शन है अंचल स्तर, अनुमंडल स्तर, जिला स्तर। तो पहले तो अंचल स्तर ही बनेगा, फिर आगे चल के दोनों अगर आवश्यकता पड़ती है तो बनवाना होता है। तो इतनी सारी चीजें आपको मैंने बताया, ये मेरा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस है। मैं कई जगह बच्चों को जो है गाइडलाइंस देता हूँ, उन लोग का जो है डॉक्यूमेंटेशन इस तरह से मैंने बनवाया, उनका जॉब भी लग गया, आजकल वो जॉब कर रहे हैं, समझ रहे हैं। तो आप भी इसी तरह से समझ गए। अब यहाँ पे देखिए, अब मैं आपको केंद्र सरकार वाला एक फॉर्म भर के बताता हूँ, दोनों का सेम प्रोसेस है, बिहार सरकार वाला भी केंद्र सरकार वाला भी। मैं अंचल स्तर पे एक फॉर्म भर के बताता हूँ, जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे अंचल स्तर वाला यहाँ पे देखिए आपका फॉर्म जो है खुल जाएगा। बहुत ही सिंपल फॉर्म है। यहाँ पे आपको भाषा का चुनाव करना है कि सर्टिफिकेट आपको अंग्रेजी में चाहिए कि हिंदी में चाहिए। तो जिस भी लैंग्वेज में मांगा जा रहा है, आगे अगर डिमांड है आपका जहां भी जॉब लग रहा है गवर्नमेंट में कि नहीं हमको इंग्लिश फॉर्मा चाहिए हिंदी, तो आप जो भी है वो आप वहां पे चूज कर लेंगे। या जेंडर बताएंगे, अभिवादन कोई देना चाहते हैं स्त्री या कोई नहीं, तो आप यहाँ पे चूज कर सकते हैं, आपके मन में डिपेंड करता है क्या आप चूज करेंगे, नहीं भी चूज कर सकते हैं। अपना नाम लिखेंगे और जैसे मान लीजिए आपका नाम दीपक कुमार है तो दीपक लिख के और जैसे स्पेस देंगे ना, यहाँ हिंदी में ऑटोमेटिक लिख देगा, कुमार लिख के स्पेस देंगे कुमार लिख देगा। अगर आपको स्पेलिंग में गड़बड़ी हो रही है हिंदी लिखने में तो गूगल हिंदी इनपुट टूल का आप यूज कर सकते हैं, वहां से आप जो है ट्रांसलेट करके कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। यहाँ डेट ऑफ बर्थ चूज कर लीजिएगा, यहाँ आधार संख्या लिखना, यदि आधार संख्या के साथ आपका मोबाइल नंबर लिंक है तभी आप आधार संख्या यहाँ पे लिखिएगा, बाकी आप यहाँ पे नहीं लिखिएगा। हम आगे डॉक्यूमेंट्स के बारे में भी चर्चा करेंगे, वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए ताकि आपको सारे डाउट्स क्लियर हो सके। ओबीसी का आपका जो भी डाउट्स है बनवाने का प्रोसेस यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ। यहाँ पे अपना राज्य तो बिहार रहेगा, जिला यहाँ चूज करेंगे, अब यहाँ पे अनुमंडल चूज करेंगे, यहाँ पे ब्लॉक चूज करेंगे, जो भी आपका ब्लॉक है, विलेज का नाम लिखेंगे, वार्ड संख्या, post office, pin code, circle number है तो बताइए वरना छोड़ दीजिए। देखिए फार्म का एक गाइडलाइंस होता है, आप याद रख लीजिए, दुनिया का कोई भी फॉर्म भर रहे हैं जहां स्टार मार्क्स लगा होता है, ये फॉर्मूला स्टैंडर्ड वो सब भरना जरूरी होता है। जहां स्टार मार्क्स नहीं लगाता है उसे भरना जरूरी नहीं होता। जैसे हम सर्कल नंबर नहीं पता हम छोड़ देंगे, होल्डिंग नंबर नहीं पता छोड़ देंगे, हमें भरना जरूरी नहीं है। अगर यहाँ स्टार मार्क्स लगा होता तो हमको हर हाल में भरना होता, तभी जाके फॉर्म आगे बढ़ेगा, वरना नहीं बढ़ता। अब यहाँ पे स्थायी जो आपका निकाय का प्रकार है, जैसे कि आप विलेज पंचायत है या म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन है या नगर परिषद है या टाउन पंचायत है, जो भी यहाँ चुनाव चुनाव करेंगे। यहाँ पे आपको पुलिस स्टेशन आएगा, पुलिस स्टेशन यहाँ पे चूज कर लेंगे। फिर यहाँ पे आपको ग्राम पंचायत का नाम जो है चुनाव करना है। अब यहाँ पे स्थायी पता टेम्पोररी एड्रेस आपको टिक करना है, अगर सेम सेम ऊपर वाला तो टिक करेंगे, अलग अलग तो अलग अलग लिख सकते हैं। यहाँ पे आपको जो है स्थानीय निकाय का प्रकार फिर से पूछा गया है, तो ग्राम पंचायत का नाम बताएंगे, धर्म बताएंगे, अपना कैटेगरी ऑलरेडी आएगा यहाँ पे अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी जिसको बोलते हैं। फिर जाति आएगा, यहाँ पे आप देखेंगे आप किस जाति से आते हैं, यहाँ पे वो सारे जाति आपको देखने को मिल जाएंगे। बहुत लोग बोलते हैं ना कि हम ओबीसी से आते हैं तो किस जाति से बिलोंग करेंगे, आप यहाँ चेक कर लीजिए ना, ये केंद्र सरकार में जो भी आपका जाति होता है वो सब ये सारे जाति जो है ओबीसी के अंतर्गत आएंगे। बहुत सारा जाति है, आप एक बार अच्छे से जो है आप सर्च तो करिए, आपको जरूर अपना जाति यहाँ पे मिल जाएगा कहीं ना कहीं। देख रहे हैं ना, इस तरह से आपको आ जाएगा। अगर उप कोई जाति है तो यहाँ से बताएंगे, वरना इसे छोड़ देंगे। उपजाति का क्रमांक संख्या आपको पता है तो बताएंगे, वरना छोड़ देंगे। वही अगर आप मान लीजिए राज्य स्तर से फॉर्म भरेंगे ना, तो यहाँ पे आएगा पिछड़ा वर्ग और अत्यंत पिछड़ा वर्ग, यहाँ दो ऑप्शन आएगा, तो उसमें से आपको देखना होगा कि किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। तो यहाँ जाति भी आपका शो कर देता है। अब यहाँ पे आपका पेशा क्या है, आप छात्र हैं, गवर्नमेंट सर्वेंट, प्राइवेट सर्विस कर रहे हैं, या बिजनेस, या आप फॉर्मर है, हाउस वाइफ, अदर जो भी है, तो छात्र ही आप होंगे। अगर जॉब आपकी लग रही है तो छात्र होंगे, तो स्टूडेंट चूज कर लीजिएगा। यहाँ पे केंद्र सूची में पिछड़ा जाति का क्रमांक संख्या ऑटोमेटिक यहाँ आ जाएगा। अपना फादर्स नेम लिखेंगे, हिंदी में लिख देगा। पिता का जाति क्या है, आपका जो भी पिता का जाति होता क्या है ना कि जैसे इंटर कास्ट आपका मैरिज है तो हो सकता है कि आपका पिता का जाति अलग हो, माता का जाति अलग हो, तो इसलिए आप पूछ दे रहा है, आपको बता देना है। फिर मदर्स नेम, फिर माता का नाम यहाँ पे ऑटोमेटिक आ जाएगा। हस्बैंड नेम देना चाहते दीजिए, वरना छोड़ देंगे। अगर कोई लेडीज है, विवाहित हो चुकी है, तो उनका हस्बैंड नेम जरूर दे दीजिएगा। यहाँ पे अपना जो है ईमेल आईडी लिखना है, यहाँ पे जो है मोबाइल नंबर लिखना है, और यहाँ पे अपना हाफ फोटोग्राफ जो है सुंदर सा, जिससे आपका पहचान हो सके, कोई भी देखे तो हाँ आपका फोटो से मैच कर ले, वो आपको यहाँ पे चूज कर लेना है। अब बात आती है यहाँ पे अभिभावक, मतलब जो आपका इनकम है, क्योंकि ओबीसी में क्या होता है, इनकम देखा जाता है। मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया कि अगर आपका फैमिली इनकम आठ लाख से ज्यादा है तो आप जो है क्रीमी लेयर में आएंगे, आठ लाख से कम है तो नॉन क्रीमी लेयर में। तो यहाँ पे आपको घोषणा करना है खुद से कि आप जो है कहाँ कहाँ के संपत्ति ब्यौरा यहाँ पे आपको देना है। तो ये देखिए, अभिभावक पिता पति की स्थिति क्या है, संवैधानिक कोई पद है उसके बारे में पूछा गया, संगठन अंतर्राष्ट्रीय सेवा में नियोजित जैसे यूनिसेफ या यूएनडब्ल्यूएसयू, तमाम तरह के पद हैं। संगठन, ये देखिए निजी क्षेत्र में नियोजन के लिए कोई आप उस तरह का काम कर रहे हैं, या संपत्ति का विवरण यहाँ पे जो है पिता माता वयस्क बच्चों का नाम यहाँ पे आपको लिख के उसका जो है अलग अलग आप दर्शा सकते हैं। तो ये सब उतना भरना जरूरी नहीं है।
संचित जमीन का प्रतिशत आपको बताना होता है, ये देख रहे ना, तो ये सब आपको जो है बताना होता है। अगर बताना चाहते हैं तो बता सकते हैं, वरना इसे छोड़ दीजिएगा। सीधे आपको जो भी स्टार मार्क्स लगा वहां भरना है। अब सीधे यहाँ पे आपको बताना है नौकरी से आय, व्यवसाय से आय, पेंशन से आय, कृषि से आय। देखिए पहले से आप इनकम सर्टिफिकेट जरूर बनवा लीजिएगा, इससे क्या होगा ना कि आपका डॉक्यूमेंट जल्दी वेरिफिकेशन होगा, समझ रहे ना। तो पहले से इनकम सर्टिफिकेट आप बनवा लीजिएगा, हालांकि इनकम सर्टिफिकेट नहीं भी रहेगा फिर भी हो जाता है, लेकिन कहीं कहीं रिजेक्ट कर देता है। तो मैं कहूंगा कि प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन के साथ यहाँ पे फॉर्म भरिए, आपका कभी फॉर्म रिजेक्ट नहीं होगा। तो नौकरी से अगर आपकी आय है तो बताइए, वरना जीरो लिख दीजिए। ये नीचे देखिए कैलकुलेट हो रहा है। व्यवसाय से कोई आय है, जैसे बिजनेस से आपकी आय है तो यहाँ पे आप जो है बता दीजिए। इसके वजह से पेंशन से कोई आय है, पेंशन लेते हैं तो बताइए, वरना छोड़ देंगे। फिर कृषि से आय आपका कोई है तो यहाँ पे आपको कृषि से आय जो भी आपका है यहाँ पे बना बता देंगे। अब यहाँ पे आपका इस तरह से जो है वार्षिक आय ऑटोमेटिक कैलकुलेट होकर आपका आ जाएगा। अब यहाँ पे आता है क्या कर भुगतान करते हैं, इनकम टैक्स देते हैं, अगर देते हैं तो हाँ करेंगे, नहीं तो नहीं करेंगे। क्या संपत्ति कर के अंतर्गत जो है विवरण कुछ देना चाहते हैं, संपत्ति कर मतलब इनकम टैक्स के बारे में कुछ जानकारी देना चाहते हैं, हाँ ना में आपको यहाँ पे बता देना है। कुछ अन्य बातें कुछ लिखना चाहते हैं तो आप यहाँ पे लिख देंगे। अब आपको नीचे आना है, यहाँ पे देखिए आवेदक का स्वयं शपथ पत्र अटैच करने का यहाँ पे ऑलरेडी टिक रहेगा। ये आपको फॉर्म जो है एट भरना ही भरना है, मतलब ये आपको अटैचमेंट करना आगे चल के संलग्नक में, अटैचमेंट में। इसके बाद से आप रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट भी देना चाहते हैं, इसको आप टिक कर लीजिए, अगर पहले से बनवाए हुए हैं तो जरूर दे दीजिएगा। फिर इनकम सर्टिफिकेट दे दीजिए और बीसी ईबीसी जाति प्रमाण पत्र जो स्टेट लेवल बनता है वो आप जरूर यहाँ पे बनवा लीजिएगा। ये तीनों आपको टिक करके आगे अटैच करना है। सपोज होता क्या है कि बहुत सारे लोग डायरेक्ट जो है ओबीसी बनवाना चाहते हैं तो उस केस में ये तीनों टिक नहीं करते हैं, तीनों डॉक्यूमेंट्स अटैच नहीं करते हैं, तो उस केस में उनका फॉर्म आगे चलकर रिजेक्ट हो जाता है। कभी कभी क्या होता है ना कि इन तीनों को टिक भी नहीं करेंगे ना, सिर्फ ये आवेदक का जो स्वयं शपथ पत्र होता है फॉर्म एट उसको ही अटैच कर देंगे तो आपका कभी-कभी बन जाता है। लेकिन मैं कहूंगा कि इन सबको टिक कर देना आपको और इन सबको पहले से बनवा लेना है, ये ओबीसी नॉन क्रिमिनल बनवाने से पहले। और उसके बाद से इस कैप्चा कोड को आपको क्या करना है, यहाँ पे सिंपली जो है भर देना है और यहाँ पे आपको सबमिट करना है। जैसे सबमिट करेंगे इस प्रकार से आपका एक जो है एप्लीकेशन का सारा ब्यौरा आ जाएगा। आप एक बार अच्छे से यहाँ पे जानकारी को वेरीफाई करते हुए नीचे के तरफ आएंगे कि हाँ सारा जानकारी मेरा सही है। अगर इसमें कुछ भी गलती है तो आप नीचे में आएंगे तो यहाँ पे देखिए एडिट करने का ऑप्शन मिलता है, नहीं गलती है तो यहाँ पे अटैच एनेक्सर पे क्लिक करेंगे। एक चीज विशेष ध्यान देंगे, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी सही से दीजिएगा। जैसे ही आपका ये प्रपत्र बन जाता है, मतलब सर्टिफिकेट बन जाता है ओबीसी, तो उसी ईमेल पे आपको तुरंत जो है भेज दिया जाता है। तो इससे आप वहां से ईमेल से डाउनलोड कर सकते हैं, यहां से आपको आके डाउनलोड करने की आवश्यकता नहीं। हालांकि मैं बता भी दूंगा कैसे आपका जो प्रपत्र बन जाएगा, सर्टिफिकेट बन जाएगा, तो कैसे उसको डाउनलोड करना होता है। अब यहाँ अटैच एनेक्सर पे क्या करना है, क्लिक करना है। अब जो भी हमने यहाँ पे चुनाव किया था वो सब हमको क्या करना है, यहाँ पे अटैच करना है। अब यहाँ पे हमारा जो है कास्ट सर्टिफिकेट अटैच होगा, जाति प्रमाण पत्र यहाँ चूज करेंगे और यहाँ पे हम जो है फाइल को चूज कर लेंगे। और उसके बाद यहाँ पे जो है निवास प्रमाण पत्र, उसके बाद यहाँ पे बताया गया है कि 200 के बीच होना चाहिए, जेपीजी पीडीएफ को भी फाइल चल जाएगा। और यहाँ पे हमको जो है आय प्रमाण पत्र अटैच करनी है और ये भी हमारा कोई भी चल जाए। अब यहाँ आता है ओथ लेटर, शपथ पत्र। अब ये क्या होता है फ्रेंड्स, तो शपथ पत्र आपको इसी वेबसाइट पे मिल जाएगा। कौन सा मांग रहा है, तो आठ फॉर्म आठ आपसे मांग रहा है। तो आप इसी वेबसाइट पे आएंगे, सर्विस ऑनलाइन बिहार की वेबसाइट पे, और यहाँ पे आपको आना है और यहाँ पे जो है बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो एक ऑप्शन मिलता है इसी पे महत्वपूर्ण डाउनलोड वाले सेक्शन में, स्वयं सहायता अनुभाग में महत्वपूर्ण डाउनलोड का ऑप्शन, इस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे फॉर्म जो है एट मिलेगा और फॉर्म नाइन मिलेगा। तो फॉर्म एट बोल रहा था, फॉर्म एट पे क्लिक करेंगे। ये देखिए भारत सरकार के प्रयोजनार्थ, ये पढ़ लेना आपको ऊपर में, और इसमें अपना नाम, पिता या पुत्री का नाम, शहर, पोस्ट ऑफिस, थाना, प्रखंड, अनुमंडल, जिला, राज्य, ये सब लिखेंगे। मैं अपना जाति का नाम लिखेंगे, मतलब मैं डैश जाति, मतलब अपना जाति यहाँ लिखेंगे, कुशवाहा है या जो भी है यहाँ लिख देंगे। और उसके बाद से नीचे आपको आना है मेरे माता पिता का वेतन से वार्षिक आय, अगर कोई आपकी माता पिता का सैलरी आती है तो यहाँ बताएंगे, वरना इसे छोड़ देंगे। और यहाँ पे मेरा माता पिता का अन्य स्रोत बिजनेस प्रोफेशन से वार्षिक आय, तो जो अपने वहां पे आय दर्शाया था कि पचासी हजार यहाँ से आय सब कैलकुलेट करके हुआ था ना, वो यहाँ लिख देंगे जो हूबहू फॉर्म में आपने दिया था। और यहाँ पे आपको क्या करना है, एक सिग्नेचर करना है और अपना पूरा नाम लिख देना है, यहाँ पे दिनांक और यहाँ पे तिथि लिख देना है, स्थान और दिनांक। और इसको जो है प्रिंट पहले करना होगा आपको और फिर भरना होगा, और भर के पुनः स्कैन करके यहाँ पे आपको जो है अटैच करना होगा, समझ गए ना। तो ये आप अटैच कर लीजिएगा। 200 केबी, ये सारा फाइल 200 केबी से कम होना चाहिए, जेपीजी पीडीएफ कोई भी फॉर्मेट चल जाएगा। यहाँ पे अब आपको दस्तावेज में कोई एक आईडी प्रूफ, जैसे आधार कार्ड, पहचान पत्र, ड्राइविंग लाइसेंस, पासपोर्ट, कोई एक आईडी प्रूफ आप यहाँ से चूज कर लेंगे। समय आधार कार्ड चूज कर लिए। अब आधार कार्ड का जो है फ्रंट और बैक एक ही पेज पे दिखना चाहिए, उस तरह से हम स्कैन करके यहाँ पे अटैच कर लेंगे। और उसके बाद से सबको फाइल चूज करने के बाद से यहाँ पे सेव एनेक्सर पे क्लिक करेंगे। सेव एनेक्सर पे क्लिक करते ही आपका जो है इस प्रकार से फिर से प्रीव्यू आएगा, जानकारी को वेरीफाई करते हुए नीचे आएंगे और यहाँ से जो भी आपने अटैचमेंट किया हुआ है उनको एक बार क्लिक करके देख लीजिएगा। क्योंकि देखिए होता क्या है ना, अगर आप डॉक्यूमेंट सही से अपलोड नहीं करेंगे तो वो जो भी ऑपरेटर होता है आरटीपीएस काउंटर पे, वो डॉक्यूमेंट्स को चेक करता है, अगर सही पाया जाता है तो ही आपको निर्गत करता है, वरना वो रिजेक्ट कर देता है। चलिए यहाँ पे चेक करने के बाद से सबमिट करेंगे, आपका फॉर्म जो है फाइनल सबमिट होने जा रहा है। ये देखिए सबमिट हो गया। अब क्या करना है, यहाँ पे एक देख लेना सेवा प्रदान करने की तिथि इक्कीस दिन का कार्य दिवस यहाँ पे दिखा रहा है। अगर आपको अर्जेंट है तो उस केस में क्या करेंगे, आप आरटीपीएस काउंटर पे संपर्क करेंगे और ये जो आपका आवेदन प्रपत्र प्रिंट हुआ है इसको भी आप प्रिंट आउट निकाल के वहां लेके जाके जाएंगे और अपना जो है घोषणा पत्र सीओ से या जो भी आपका आरओ है या जो भी आपका कर्मचारी उसे वेरीफाई करवा के तुरंत जमा करवाएंगे, तुरंत आपका निर्गत हो जाए। होता क्या कभी कभी देखिए, मैं लीगल तरीका बता रहा हूँ, देखिए समझिए, होता क्या है कि आपका अर्जेंट है, दो दिन में आपको एकदम जाना ही, इंटरव्यू है, जो भी है जॉब में मांग दिया गया है, तो आप यही अपना सकते हैं, दूसरा कोई तरीका है या नहीं है जल्दीबाजी में। नहीं तो ये अगर ये खुद से बनेगा ना तो ये अठारह अक्टूबर को बनने वाला है, देख रहे हैं ना। और आपका मान लीजिए कोई फार्म है, रेलवे का ही फार्म भरना है आपको, लास्ट डेट बहुत नजदीक है, तो फिर आप अठारह अक्टूबर का इंतजार करेंगे? नहीं ना करेंगे। कैरियर का सवाल है भाई, सीधी सी बात है। तो आप जाके वहां पे जल्दी जो है वेरिफिकेशन करवा के और आप जो है काउंटर पे देंगे, तुरंत आपका जो है वो लोग बना के दे देते हैं दो दिन एक दिन में अर्जेंट बेसिस पे। तो इसको आप प्रिंट आउट निकाल लेंगे और यहाँ पे देखेंगे तो एक आवेदन संख्या, इसे आप नोट कर लेंगे, इसका प्रिंट आउट निकालेंगे तो यहाँ नोट रहेगा ही रहेगा। इसको एक्सपोर्ट टू पीडीएफ करके आप इसे अपने पास रख लेंगे। अब जब आपने आवेदन कर दिया तो अब आपको सर्टिफिकेट डाउनलोड करना है। तो यहाँ पे देखेंगे नागरिक अनुभाग में आपको सर्टिफिकेट डाउनलोड करने का ऑप्शन मिलता है, इस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो भी आपका इन्फॉर्मेशन है मांगा जाएगा और यहाँ पे आप जानकारी भर के आवेदन संख्या, नाम, कैप्चा कोड भर के डाउनलोड सर्टिफिकेट पे करके आप सर्टिफिकेट को डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन यह है कि सर्टिफिकेट बनने के 24 घंटे बाद ही आप अपना जो है प्रमाण पत्र को डाउनलोड यहाँ पे कर सकते हैं। अगर आवेदन की स्थिति देखना चाहते हैं कि कहाँ तक आवेदन प्रोसेस हुआ तो इस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो भी जानकारी आपसे मांगा जाएगा वो सब जानकारी यहाँ पे आपको देना है, जैसे कि आप रेफरेंस नंबर के थ्रू या ओटीपी के थ्रू, किसके थ्रू आप यहाँ पे जो है अपना ट्रैक करना चाहते हैं तो रेफरेंस नंबर लिख दीजिएगा। कब आपने फॉर्म सबमिट किया था वो चूज करके डेट चूज कर लीजिए, कैप्चा कोड भर के सबमिट करेंगे तो दिखा देगा कि आपका फॉर्म जो है एक्सेप्ट हो चुका है या बन गया है, रिजेक्ट है तो रिजेक्ट बता देगा। जो भी आवेदन की स्थिति होगी वो सब यहाँ पे आपको बता देगा। तो इस तरह से फ्रेंड्स हमने बात किया कि किस प्रकार से आपको जो है केंद्र सरकार वाला OBC non creamy layer certificate आपको बनाना है अगर आप बिहार से हैं तो। देखिए ईबीसी और बीसी को ही बनवाना होता है, बाकी कैंडिडेट्स जिस तरह से आपका लगता है वो आप यहाँ पे देख लेंगे। और वही अगर राज्य सरकार से बनवाना चाहते हैं तो इस केस में आपका जो प्रपत्र होता है यहीं से डाउनलोड हो जाएगा। महत्वपूर्ण डाउनलोड में फॉर्म नाइन, ये देखिए यहाँ पे बिहार सरकार के प्रयोजनार्थ पिछड़ा वर्ग अत्यंत पिछड़ा वर्ग हेतु ये फॉर्म नाइन है, उस जगह पे आपको हो जाएगा। फॉर्म भरने का प्रोसेस जो है सबका सेम रहने वाला है। आपके मन में कोई भी डाउट से कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा फ्रेंड्स, और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक करके अपने दोस्तों को भी जरूर शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं फ्रेंड्स किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।